गिरिडी जिले के गावा थाना च्छेतर के पंडरिया में एक ट्रैक्टर और बाइक की टक्कर में एक युवक की मौत होगी बाइक परसवार एक अन्वी वक गंभी रूप से घायल हो गया है गायल युवक का इलाज सामुदाइक स्वास्तिकेंद्र गावा में चल रहा है जानकारी के अनुसार मृतक गावा धाना च्छेतर के नवाड निवासी गोविंदु कुमार है बताया जाता है कि मृतक एक अन्वी वक के साथ बाइक पर सवार होकर गावा से अपने घर वापस जा रहा था जमडार के पास गिट्टी लगा एक ट्रैक्टर काफी तीएग गती से उधर से आ रहा था और उसने बाइक को टक कर मार दी घटना के बाद आनन फानन में दोनों को अस्थानी ग्रामीन दुआरा सी एच सी लाया गया जहाँ चिकित्सकों ने गोविंद को अम्रित खुशित कर दिया घटना के बाद आकुरुशित लोगों ने गावा तना मोल के पास गावा तिसरी पत को जाम कर दिया इधर सड़क जाम की सूचना मिलने के बाद गावा पुलिस आकुरुशित ग्रामीनों को समझाने का प्रियास कर रही है जिला परिशद सदस्य समेथ कई जन प्रतिरीदी भी मौके पर पहुँच कर लोगों को धाड़स बहा रहे है स्वदेशी हस्त शिल्प मेला सौ से अधिक दुगानों और एक से बढ़कर एक देशी विदेशी जूलों के साथ अब गिरीडी के जन्डना वैदान में चल रहा है स्वदेशी हस्त शिल्प मेला, टावर जूला, डेक डांस जूला, टॉय ट्रेन सहित कई शांदार जूलों का लुथ मुटाएं बच्चों के लिए खासत तोर पर मनुरंजल के तमाम साधन हमारे शांदार मेला में मौजूद है तो अवसर का लाव उठाए, सब परिवार स्वदेशी मेला में आए और मनुरंजल के साथ साथ हर तरह की खरेदारी का भी अनन्द उठाए स्वदेशी हस्त शिल्प मेला, जन्डना बैदान गिरिडी झालना बैदान बैदान गिरिवार स्वदेशी में आए आए